बहुत बड़ा बड़ा प्रचास होगा तो मैं आपसे यह आगरे करना चाहते हूँ कि सबसे पहले यह जो दूरी है जनता और नेताओं के बीच में इसे आपको नेताओं को सिखाना पड़ेगा आपकी जिम्मेदारी हैं कि आप नेताओं को सिखाईए कि यह सब नहीं चलेगा हवा में नहीं उर सकते आपने बिठाया है मंच पे सबको अच्छी तरह से एसास होना चाहिए जिसको एसास नहीं है जो इस तरह के नीपिया आगे बढ़ाते है आप इस सरकार को देखिए आकरा है कि मैं भूल जाती हूं भाशन में जब कहती हूं कि कितना बड़ा है पाच सौ पचार हजार करोर रुपे इन्होंने बड़े उद्योगपतियों को माफ किया है बड़े उद्योगपतियों को जब कॉंग्रेस पार्टी कहती है कि किसानों के कर्द माफ करो तो यह कह आई योजना इसका मतलब है कि हर गरीब परिवार को कम से कम साल में सरकार 72,000 रुपे देगी हमने ये भोष्णा की कॉंग्रेस पाची देगी मेरे भाई मेरे भाई कॉंग्रेस अध्यक्ष है उन्होंने जो वृत मंत्री होते थे कॉंग्रेस के उनसे कहा कि आप अच्छी तरह से जाच कीजिए कि अगर सरकार को गरीब परिवारों की बदद करती है तो कितने पैसे दे सकती है क्योंकि पिछले चुनाओं में इन्होंने कहा था कि हर गरीब परिवार को 15 लाग रुपे देंगे आज एक कॉड़ी दीती इन्होंने तो कंग्रेस के अच्छी ने कहा कि आप पता करिए सचाई क्या है हम जूटी राजनीती नहीं करेंगे सचाई क्या है असल में अगर सरकार को देना है तो कितना दे सकती है तो उन्होंने कहा कि सरकार 72,000 रुपे हर गरीब परिवार को दे सकती है तो यह हमारे घोशना पत्र में हमने लिखा अब जिस दिन वो घोशना पत्र निकला और ये बात बहार आई सारे भाज़पा के नेता चिलाने लग गए कहने लग गए कि ये लोग सोचते हैं कि कहां से आएंगे ये पैसे ऐसे नहीं है सरकार के पास इस तरह के पैसे ये तो जुमले कर्द बना रहे हैं तो जुमले बनाने वालों ने हम पर ये इंजाम लगा है कि हम जुबला बना रहे हैं और ये जो 72,000 रुपए हैं जो हर गरीब परिवाद को मिल सकते हैं इनका कहना है कि सरकार के पास पैसे नहीं है लेकिन इनी के सरकार के पास पैसे थे 550,000 करोड जब हो द्योगपतियों के कर्दमाब करने थे वो पैसे कहां से है वो पैसे कहां से आए वो पैसे आपकी जेवों से आए है आप समाव यहां पर किसान भाई है आप से बीमा लिया जाता है आप से बीमा लिया जाता है और कल मुझे अमेटी में किसान मिले और मैंने उन से पूछा कि जब मुसीबत आती है तो आपको बीमा की पैसे मिलते ह का कि बिल्कुल नहीं मिलते हैं आपको मालूम है कि किसान की भीमा से उड्योग पत्यों का कितना फाइदा हुआ है दस हजार करोर रुपे का फाइदा आपकी भीमा से उड्योग पत्यों को हुआ है कैसे देश भर के जितने भी किसान है उनसे हर महीने पैसे थोड़े थोड़ नियत खराब है और नीतियां भी खराब है तो आप जागरुप बन जाए और में जहां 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 जाती हूं मैं ये कहती हूँ कि अगर जनता जादरुफ बन जाए तो किसी की हिम्मत नहीं होगी आपके सामने इस मंच पे खड़े होगे आप से जूट बोलने की ये जो जूटों की राज़नीती चली है जो पास सालों से जूट पे जूट पे जूट पे जूट और दुर प्रचार किया जा रहा है ये जो नेता जो आकर चुनाओ के सामने पाकिस्तान की बात करते हैं आपके सामने दूसरी चीजों की बात करते हैं लेकिन आपकी समझ्याओं की बात नहीं करते जिनको ये सनक है मेरे परिवार के बारे में कि मेरे परिवार के बारे में ही बात करते रहते पचास प्रतिशत इनका जो चुनावी भाशन होता ही नहीं होता है कि नहरू जी ने क्या किया, इंडरा गान्दी ने क्या किया लेकिन ये नहीं बताएंगे कि पाथ सालों में इसी पूरी सत्ता लेकर इनों ने क्या किया ये सिर्फ लकारात्मक राजनीती है दुर प्रचार की राजनीती है और जूटों की राजनीती है और अगर जनता जागरुख बन जाएगी पहचान लेगी इन्हें तो ये राजनीती बंद हो जाएगी मैं जब बदोई गई थी तो एक गाउं में कुछ औरतों ने मुझे बुला लिया कि आप उपर आईए मंदिर में तुम्हें चली गई वहाँ पुरा गाउं एकथा हो गया दहाँ उन्हें ने कहा कि दीदी आप ये यहाँ पे ऐलान करतों कि ये जो पुल है यहाँ से नदी के पार आप इसको बनवा देंगी तो जब उन्होंने ऐसा कहा मुझे माEір के पकड़ा दिया और मुझे डर लगा मेरे दिल में मुझे लगा कि मैं कैसे कह दूं मैं कैसे कह दूं कि मैं यहाँ पुल बनवाऊंगी जब मुझे मालूम नहीं है कि इस पुल का ख़र्चा कितना होगा कि ये पुल बन भी सकता है कि नहीं कि सरकार ये बनाना चाहती है कि नहीं मुझे नहीं मालूँ तो मैं ऐसा कैसे कहती हूं सब के सामने कि मैं ये पुल बन वा दूँगी तो ये जो डर है जो मेरे दिल में उस समय पैदा हुआ कि मैं गलत बात नहीं कह सकती जंता के सामने, ये दर हर नेता के दिल में होना चाहिए, और इस डर, इस डर को बनाना आपकी जिम्मेदारी है, कैसे हमारा देश लोग तंतर है, लोग तंद्र का क्या मतलब है कि जन्ता की ताकत जन्ता की शक्ती से बढ़कर इस देश में कुछ नहीं है इसलिए आप सबको वोट है मिलता है जो वोट है सबसे बड़ी ताकत है आपकी आपका अधिकार भी है लेकिन आपका हत्यार भी है आप इस हत्यार को सोथ सबच की इस्तेमाल करिये से जो आपको जूट बोलता है जो आपका काम नहीं करता उसे मत बढ़ देंगे आके जो भाजबबा की राजनीती है तमां प्रचारों की राजनीती है जमीनी राजनीती नहीं रही है जन्ता से अब तालुक नहीं है इसका हवा में उड़ गई है इनको सबग सिखाईए जो जीवन आप जी रहे हैं ये असलियत है ये असलियत है इनकी राज़ीती की कि किसान प्रतारित है कि नौजवान प्रतारित है कि महिला सुरक्षित है कि कंचारी प्रतारिक है, ये है असलियत, और इस असलियत को आप अच्छी तरह जानते हैं, इस सचाई को आप जी रहे हैं, तो जागरुक होना आपकी सबसे बड़ी देश भक्ती होगी, आप जागरुक बन जाएं, तो ये लोग इस देश का नाश नहीं कर सकते, जिस तरह से करना चाह रहे हैं, आपने सुना होगा, आपने सुना होगा, कि ये लोग तंत्र को दुर्बल बनाना चाहते हैं, कैसे, जो संस्थाएं हैं इस लोग तंत्र में, जो आपको मजबूत बनाती हैं, उनको दुर्बल बनाना चाहते हैं, ताकि आप दुर्बल बन जाएं, जहा जहां मैं जा रही है उत्तर प्रदेश में जो अवाद उठाता है और प्रदर्शन करता है मुझे कहता है कि भीरी हमें हमारी पिटाई की गई मैं तो एक महिला से मिली एक अध्यापिका थी प्रदर्शन के रिए चली गई क्योंकि उनका वेतन नहीं मिला था उनकी ऐसी पिटाई की गई उनको जेर में डाल दिया गया उन पे राशुका का कानून लगया राश्ट्र सुरक्षा का कानून एक अध्यापिका पे क्योंकि अपना वेतन मांग रही थी मैं बनारस के विजारतियों से मिनी उन्होंने मुझे का दीदी जब हमने प्रदर्शन किया हमारी पिटाई की गई क्यों ये लोग तंत्र है लोग तंत्र में जब जनता अलोचना करती है जब जनता प्रदर्शन करती है जब जनता अपना अधिकार मांगती है तो जो सत्ता में उसे खुश होना चाहिए कि जनता कुछ कह रही है सुनो कि नौजवान में इतनी उर्जा है कि वह अवाज उठा रहा है अपनी मांग अपना अधिकार मांग रहा है लेकिन यह जो भाजप्पा की सरकार है यह सोचते हैं कि आपके लिए काम करके यह आपने अस्तान कर रहे हैं यह सोचते हैं इन्हें असास नहीं है कि आपने बना आए इसको यह एसास दिल्वा दिजीए आपका चुनावा रहा है जाहूल सचान जी जमीनी कारिक करता है जमीन से उठे हैं काम करते हैं गाउ गाउ जाते हैं मैं इनके साथ पिछली बार यहां फ़ते पुराई तो को आप आप राजनीती सिर्फ अपने चेतर के लिए नहीं सीरफ अपनी ज़र्वितों के लिए नहीं लेकिन अपने बच्चों के भविषद को मसभूत बनाने के लिए अपने देश को बचाने के लिए क्योंकि आन देश खत्रे में है यह फूट की राजनीती है। और नकारात्मक राजनीती है। इसे आप परे करेए और एक ऐसी राजनीती लाईए करें जो आपकी बात करें जो आपकी समस्याओं की बात करें जो उनका हल करें पूरा प्रयास करें और आपके समर्पित रहें यही बात दिनक जब वोड़ इनमें जायेंगे सुछर आGUो जुटाइए बात बहुत धन्यommas नेसे पापक जैन के ला है हम जो